नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को Like करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक Share कर दीजिएगा। कहा जाता है कि जब आदमी की उम्र अंतिम पड़ाव पे होती है तो उसकी बहुत सारी ऐसी इच्छाएं होती हैं जो पूरी नहीं हो पाती हैं, उसको वो पूरी करने की कोशिश करता है। लेकिन कुछ लोगों की इच्छाएं असीमित होती हैं, उनको बहुत कुछ मिला होता है, लेकिन वो अंतिम समय पे इतनी नीची और गिरी हुई हरकत करते हैं समाज के अंदर कि उनकी पूरी पोल पट्टी खुल जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हो गया, तो सीधे सीधे बयान पे ही लेकर के चलते हैं और इसका आकलन करते हैं। Sharad Pawar ने कह दिया, अखबार वाले क्या लिख रहे हैं, हिंदुस्तान अखबार ने लिखा कि Sharad Pawar ने कह दी बड़ी बात, महाराष्ट्र में हो सकती है मणिपुर जैसी स्थिति। यह बड़ी बात नहीं है, यह बात ही नहीं है, यह सीधे सीधे भड़काना है। और किसके लिए भड़काना है? वोट मिल जाए, वोट पॉलिटिक्स के लिए। और ये सिर्फ ये काम Sharad Pawar नहीं कर रहे हैं, ये काम rahul gandhi इस देश के अंदर मंचों पे कर रहे हैं, इस देश की लोकसभा के अंदर कर रहे हैं। हालांकि आज जवाब दिया उन्होंने, अनुराग ठाकुर ने बहुत जबरदस्त, उस जवाब का जवाब सूझा नहीं तो कहने लगे अरे अरे हमको गाली दे रहे हैं, हमको गाली दे रहे हैं। दूसरे की जाति पूछेंगे, जब इनसे इनकी जाति पूछी जाएगी तो कहेंगे गाली दे रहे हैं। अखिलेश यादव भी भड़क गए, कैसे पूछ सकते हैं, कैसे पूछ सकते हैं। देखा होगा, उस पर मैंने वीडियो किया है, जिसने नहीं देखा होगा वीडियो देख लेना, अभी जस्ट इस वीडियो के पीछे वाला लाइव में है। अच्छा, ये तो हो गया, फिर आगे क्या हो रहा है इसमें ये भी देख लेते हैं। राष्ट्रवादी congress पार्टी शरद प्रमुख प्रमुख Sharad Pawar ने महाराष्ट्र के में पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर जैसे हालात की आशंका जताई है। हालांकि उन्होंने कहा कि सद्भावना को बढ़ावा देने वाले कई दिग्गजों को विरासत में ऐसा, मतलब महाराष्ट्र में सद्भावना वाले बहुत सारे दिग्गज हैं और जब तक उनकी विरासत है ऐसा नहीं हो सकता। गजब हाल है भाई, ऐसा हो सकता है और ऐसा नहीं हो सकता। बहुत सही। तो इसका क्या मतलब है कि तुम लोग डरो और डर के Sharad Pawar कोट दो, भाजपा कोट मत दो। तो ये बात डायरेक्ट बोल देते Sharad Pawar, ये कहने की क्या जरूरत है, इतना घुमा फिरा करके मणिपुर से तुलना करना, इससे तुलना करना, उससे तुलना करना, क्या मतलब था यहाँ पे? बताएंगे कि मणिपुर जैसी हालात कैसे बनेंगे महाराष्ट्र के अंदर। ये देख लीजिए, इस तरीके के नमूने नेता हैं और यही नमूने नेता कल के लिए कुछ करवा देते हैं तो उसके बाद कहेंगे नहीं, नहीं, हम तो कुछ किए नहीं, सरकार तो उनकी है, उनको लॉ एंड ऑर्डर देखना चाहिए ना, हमारे भाषण से थोड़ी ना कुछ हो गया। खैर, अब कहते क्या है इसके बाद कि देख लीजिए केंद्र सरकार मणिपुर में हिंसा नहीं रोक पाई, कुकी मैतेई के बीच में जारी है, ऐसे खबरें आती रहती हैं, वैसे खबरें आती रहती हैं। बेसिकली Sharad Pawar जो मराठा आंदोलन और ओबीसी आरक्षण इन लोगों के बीच में जो वहां पे कटुता चल रही है, मुझको लगता है संभवतः उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। तो Sharad Pawar कम से कम एक गुट को पकड़ लें और एक गुट को सरकार पकड़ ले, दोनों लोग मिल करके बैठ करके समझौता करा दें और जो बीच का रास्ता निकले उसको निकाल दें। अब आप लोग वादा तो कर देते हो कि इतना परसेंट कर देंगे, इसको डाल देंगे, उसको निकाल देंगे, कर पाते नहीं हो और कर नहीं पाते हो तो वोट बैंक के लिए एक दूसरे पर दोषारोपण करते रहते हो और इससे सफर करती है उस राज्य में रहने वाली जनता। Sharad Pawar को समझ में आ गया यार, झूठ वूठ बोल करके लोकसभा चुनाव तो जीत गए, विधानसभा में दाल गलती भी दिखाई नहीं दे रही, तो कुछ उछालो मुद्दा। हालांकि बहुत सारे लोगों ने Sharad Pawar के इस बयान की आलोचना की और बड़े कड़े शब्दों में आलोचना की है। मेन स्ट्रीम मीडिया में तो दूसरी चीज छाई रहती है तो पता नहीं चलता है। बीजेपी ने इस, इस बयान को बताया कि सीधे दंगा भड़काने वाला बयान है। मैं भी इसका समर्थन करता हूं बीजेपी की बात का कि ये दंगा भड़काने वाला ही बयान है Sharad Pawar का। जहां कुछ ना हो रहा हो वहां कुछ हो जाए और हो जाए तो फिर हम चुनावी फायदा उठा लें, क्योंकि हम बोल दें कि केंद्र में और राज्य में तो बीजेपी की सरकार है, इसलिए ऐसा हो गया। कहा जाता है ना कि मतलब ये क्या मतलब, अब इससे क्या नीचे आदमी गिरेगा यार राजनीति में, जितना गिर करके इस समय विपक्ष पॉलिटिक्स कर रहा है, ये कौन सी पॉलिटिक्स हो रही है? सिर्फ इसलिए कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गया, उसको हटा नहीं पाए, इतनी मेहनत, इतनी झूठ बोलने के बाद, इतनी कलाकारी करने के बाद, इतनी कलाबाजी करने के बाद। यही तकलीफ है ना, चाहे rahul gandhi की तकलीफ हो, चाहे Sharad Pawar की तकलीफ हो, सबकी तकलीफ यही है। अरे यार मोदी का हम लोग कुछ नहीं कर पाए, सारे लोग मिलकर के इतने लोग और इतना झूठ और प्रोपेगेंडा फैलाए, उसके बाद भी यार प्रधानमंत्री बन गया। तभी तो अंठानवे सीट वाला कहता कि मैं जीत गया, मैं जीत गया, मैं जीत गया। आठ सीट वाला कहता मैं जीत गया, दो सौ चालीस सीट वालों को। सोचिए इनकी स्थिति क्या है, किस तरीके की मनोवृत्ति है, देश के अंदर क्या करना चाहते हैं, इस बात को भी समझिएगा। और अब तो लोग कहने लगे खुल करके कि rahul gandhi देश में वर्ग संघर्ष कराना चाहते हैं और Sharad Pawar महाराष्ट्र के अंदर वर्ग संघर्ष कराना चाहते हैं। अच्छा, ये तो यहां चल ही रहा था, चाचा भतीजे की एक लड़ाई चल रही है महाराष्ट्र के अंदर, पॉलिटिकल लड़ाई तो चली रही है, पॉलिटिकल लड़ाई के अलावा पार्टी की लड़ाई, पार्टी के सिंबल की लड़ाई, पार्टी के एसेट्स की लड़ाई, पार्टी के खाते की लड़ाई, पार्टी के नेता की लड़ाई, Sharad Pawar और Ajit Pawar के बीच में, दूसरे तरफ EknathShinde के बीच में, uddhav thackeray के बीच में चल रही है। और सब मामला सुप्रीम कोर्ट में है और सब में जज डीवाई चंद्रचूड़ सुनवाई करने वाले हैं, तीन जजों की बेंच है, हालांकि मैं उस पर बताऊंगा। अच्छा, चुनाव होने वाले हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो rahul gandhi की सजा पे स्टे लगाया, आज तक उस पर सुनवाई करने का फुर्सत नहीं है। हालांकि वो अब तो चीज नल एंड वाइड हो गई, क्योंकि rahul gandhi अब दोबारा चुन लिए गए, इस बात को समझिएगा। लेकिन अगर उस केस में सजा होती है तो rahul gandhi की फिर सदस्यता चली जाएगी, क्योंकि दो केस था ना। एक तो ये थी कि संसद सदस्यता उनकी चली गई जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बहाल कर दिया, तो वो सदस्यता बहाल वाला केस तो नल एंड वाइड हो गया। सुप्रीम कोर्ट को rahul gandhi के केस को सुनने का फुर्सत नहीं है, लेकिन जिस केस में कुछ निकल करके आना नहीं है कंक्रीट, उसमें जबरदस्ती का वहां पे पॉलिटिकल चीजें गरमाई रहे, इसके लिए उस पर सुनवाई करनी। सुनवाई करनी है तो एक ही बार में सुनवाई करके इनका पटाक्षेप क्यों नहीं कर देते? इसमें सबूत कहां से आएंगे? आप बैठिए लेकर के व्याख्या कर दीजिए, रिजल्ट दे दीजिए। तो अब नोटिस जारी हो रहा है, नोटिस जारी हो रहा है तो क्या क्या हो रहा है ये भी सुन लीजिएगा और समझ लीजिएगा कि किस तरीके से इस देश में इंस्टीट्यूशन और फंक्शनरीज काम कर रहे हैं और उसका परिणाम क्या है। अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए ना किसी काम की। कोई मतलब नहीं जी साहब, चल रहा है चल रहा है जैसे चल रहा है। NCP versus NCP, Supreme Court issue the notice to Ajit Pawar on Sharad Pawar functions पहला। अब 40 विधायक हैं, उनको नोटिस जारी कर दिया गया है। ajit pawar को नोटिस जारी कर दिया कि आओ बताओ तुम। अब एक अखबार है एबीपी न्यूज, इसको पता नहीं क्या मोदी जी से खुंदक है। अब इनकी शब्दावली सुनिए, पता इनको कुछ नहीं है, लिख दिए बस जी लिख दिए, कोई मतलब नहीं। एक कह रहे हैं कि एमएलए डिस्क्वालिफिकेशन, भतीजे ajit pawar पर चाचा पवार का प्रहार, सदस्यता रहेगी या जाएगी, आज सुप्रीम कोर्ट कर देगा फैसला। सुप्रीम कोर्ट इशू नोटिस कर रहा है, नोटिस इशू कर रहा है, और ये कह रहे हैं कि आज ही फैसला कर देगा। गजब हाल है भाई। ये कल की खबर है जो मैं दिखा रहा हूं। तो फैसला तो हुआ नहीं, 30 तारीख को फैसला नहीं हुआ, 29 को भी सुनवाई हुई थी, 31 आ गई। अभी तो नोटिस भेजा गया है, नोटिस का फिर जवाब आएगा, जवाब के बाद फिर दोनों पक्ष का जवाब रखा जाएगा। उसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक और चीज उसमें लगा दी, वो क्या लगा दी वो सुन लीजिए, समझ लीजिए। असली एनसीपी मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई, कोर्ट ने ajit pawar गुट से मांगा जवाब, कहा कि उद्धव गुट की याचिका पर सुनवाई करेंगे। सेम तरीके की याचिका उद्धव गुट की पड़ी हुई है पहले से। सुप्रीम कोर्ट को याद आ गया कि अरे यार उद्धव की याचिका तो पहले से पड़ी हुई है, उसको सुन लेते हैं। तो उद्धव की याचिका, sharad pawar की याचिका, अभिषेक मनु सिंघवी हैं इसलिए याचिका, उनकी याचिका, इनकी याचिका सबकी है। लेकिन एक छोटा सा सवाल है, rahul gandhi की सुनवाई कब होगी भाई? rahul gandhi के मामले की, उसमें कौन सा नोटिस जारी करना है किसी को?
उसमें तो नोटिस भी जारी नहीं करना, बहुत सारे पक्ष भी नहीं है, बहुत सारा उसमें कुछ ताम तेकड़ा भी नहीं है, सीधे सीधे ओपन एंड शट केस है। या तो rahul gandhi को कह दीजिए कि rahul gandhi बरी हैं, सब कुछ झूठा है, या फिर rahul gandhi को सजा कर दीजिए। तो जो सिस्टम है ना, वो सिस्टम कैसे फंक्शन करेगा, समस्या ये है। और देखिए क्या क्या कहा कोर्ट ने। मामले की सुनवाई कौन कौन कर रहे हैं? Chief justice D Y Chandrachud, JB Pardiwala और पादरीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच कर रही है इस मामले की सुनवाई। आप सोचिए, हजारों हजारों केसेस पेंडिंग है, चुनाव होने जा रहा है, एक ही मामला नहीं है। अभी डिस्क्वालिफिकेशन का मामला चलेगा, क्या कर लेंगे डिस्क्वालिफिकेशन का मामला करके, अब तो तीन महीने में चुनाव होने वाला है वहां पे। दूसरे तरफ एनसीपी असली किसकी है, नकली किसकी है, इसका फैसला होना है। चुनाव आयोग ने फैसला कर दिया, अन्य जगहों से फैसला हो गया, अब आप अलग से फैसला पता नहीं क्या उसमें करेंगे और कैसे डिसाइड करेंगे, ये अब तक समझ में नहीं आया। अरे पार्टी का एक संविधान होता है, संविधान को मंगा लीजिए, संविधान के अनुसार फंक्शंस को देख लीजिए, फंक्शन के अनुसार जो गवाह है उनको देख लीजिए, उसके बाद फैसला दे दीजिए। छोटा छोटा सा काम है, लेकिन इतना उसको नोटिस देंगे तो ये करेंगे, तो फिर इसको बुलाएंगे, तो फिर कहेंगे नहीं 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 अभी विधानसभा अध्यक्ष देख लें, तो विधानसभा अध्यक्ष देख लेंगे, तो फिर कहेंगे कि इतना लेट क्यों लगा रहे हो, तो जल्दी देख लो। गजब हाल है यार भाई, मतलब क्या चल रहा है कुछ मतलब नहीं। और कोई प्रश्न उठा दे तो कहो इनको कंटेम्प्ट भेजो, कंटेम्प्ट का नोटिस भेजो। ये कैसे सुप्रीम कोर्ट में प्रश्न उठा सकता है, इस देश का नागरिक है, है? खैर, अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए, उन्होंने कहा कि विधानसभा का कार्यकाल नवंबर में खत्म हो, होना है, जल्दी सुनवाई कर लीजिए साहब। क्या हो जाएगा जल्दी सुनवाई कर लेंगे तो? विधानसभा का सत्र खत्म होने वाला है नवंबर में, जल्दी सुनवाई कर लेंगे तो क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र में सरकार गिर जाएगी तो राष्ट्रपति शासन लग जाएगा, इससे ज्यादा क्या हो सकता है? लेकिन इस मामले में कोई दम नहीं है, सुनवाई कर लो बस, क्योंकि अभिषेक मनु सिंघवी जी की फीस भी तो बनानी है उनको। खैर, न्यायाधीश ने कहा कि हम नोटिस जारी करेंगे, अंत में सभी आपत्तियों पर सुनवाई की जाएगी। इसमें रिस्पोंडेंट जो होंगे उनको भी स्वतंत्रता देनी चाहिए, उनको भी, उनसे भी पूछना चाहिए दुनिया भर की बातें। uddhav thackeray गुट ने भी मुख्यमंत्री शिंदे और उनके गुट को असली shiv sena घोषित करने पर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। सब याचिका सुप्रीम कोर्ट सुनेगा, हाई कोर्ट क्या सुनेगा? हाई कोर्ट सुनेगा कि चुनाव चिन्ह किसका है, असली वाला। अरे भाई, सुप्रीम कोर्ट अगर कह देगा कि असली shiv sena उद्धव की है कि शिंदे की है, तो सिंबल का मतलब कहां से रह जाएगा? हालांकि सिंबल के लिए अलग कानून है, नाम अलग होता है, सिंबल अलग होता है, लेकिन फिर ये, ये मसला रह क्यों जाएगा? तो ये क्यों हाई कोर्ट में है, यह भी सुप्रीम कोर्ट में ही डायरेक्ट होना चाहिए था।
अब हाई कोर्ट जाएगा तो हाई कोर्ट का कोई फैसला आएगा तो फिर वो सुप्रीम कोर्ट जाएगा। गजब हाल बना रखा है भाई। या तो सारे मामले हाई कोर्ट में सुने जाने चाहिए थे, है? अब 14 अगस्त को सुनवाई करेगा महाराष्ट्र हाई कोर्ट, तो महाराष्ट्र हाई कोर्ट जब सुनवाई करेगा तो वहां के वकील वहां के अखबारों में छपेगा, फिर एक नया बवाल शुरू होगा, फिर आहा अरे जी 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 भतीजा हमारा कब्जा लिया, अरे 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 EknathShinde तो हमारे यहाँ एक छोटा कार्यकर्ता था, उसने पार्टी कब्जा ली बाला साहब की, ये होगा। सिंपैथी गेन ही तो होगा ना इससे, और क्या होगा। एकदम एक लाइन में बताता हूं, इस केस में कोई दम नहीं है, केवल सिंपैथी गेन करने की बात चल रही है। अब कह रहे हैं कि विधायकों के बहुमत के कसौटी पे किसी को चुनाव चिन्ह नहीं दिया जा सकता। किस पे दिया जा सकता है भैया, ये भी तो बता दो। ये नहीं बताएंगे। अब आप खुद आंकलन लगाइए कि महाराष्ट्र के पॉलिटिक्स में क्या चल रहा है। Sharad Pawar ने मणिपुर से तुलना क्यों की महाराष्ट्र की सिचुएशन की, और सुप्रीम कोर्ट इस तरीके के मामले की सुनवाई क्यों कर रहा है? अगर कर भी रहा है तो क्यों नहीं बहुत पहले फाइनल कर दिया, जिससे महाराष्ट्र में उन एमएलए के डिस्क्वालिफिकेशन पे कोई फर्क पड़ता? सोचिएगा, इस पे विचार करिएगा। होप दोस्तों एनालिसिस फैक्ट्स आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो चैनल के लिए कंट्रीब्यूट करते रहिएगा। PhonePe Paytm का नंबर स्क्रीन पे दिया, आप इसके थ्रू डोनेट कर सकते हैं इस राष्ट्रवादी चैनल को। लोगों तक अधिक से अधिक शेयर करिएगा और लोगों से अपील करिएगा कि चैनल को Subscribe करें, देखें, जो भी कमी बेसी हो उसको कमेंट के माध्यम से बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय।